आज ये ऑनेस्ट उस मामले में, क्योंकि जब comparison होती है तब आपको ऑनेस्ट comparison करनी पड़ती है। ओके, तो आज ये comparison वाला वीडियो है, कौन से film की hype ज़्यादा है ओवरऑल, चाहे वो सोशल मीडिया हो, और कौन सी film इवन इन पब्लिक कौन सी hype ज़्यादा है। डिस्कशन हुआ मुंबई में कल परसों, और जो मेरे दोस्त थे जो वो जो प्रीमियर अटेंड किए हैं, उन्होंने भी एक एक नहीं ऐसे तीन चार जगह पे मुंबई में, कुछ दो तीन लोगों ने नागपुर में, पूना में, मैं महाराष्ट्र की बात कर रहा हूँ खाली मुझे, और देखो अलग अलग जगह पे हम गए थे जहाँ पे अलग अलग लोग भी रहते हैं। मतलब आप मुंबई में भी कुछ जगह पे जाके देखोगे ना, वहाँ पे स्पेशल बंगाली भी लोग स्पेशली रहते हैं। मतलब कुछ अलग अलग कॉलोनीज है मुंबई के, हम बात कर रहे हैं गुजराती, पंजाबी। अगर आप मुंबई महाराष्ट्र की बात करो भाई, मुंबई में सारे लोग रहते हैं, तो एक अंदाज़ा आ जाता है स्टेट वाइज भी कि कौन सी फिल्मों का hype क्या है। तो बात करते हैं भाई आज ऑफिशियल hype SINGHAM AGAIN और BHOOL BHULAIYAA 3 का, किसका ज़्यादा है और कितना ज़्यादा है। मतलब अगर है किसी film का hype ज़्यादा तो क्या दूसरी film का hype सब सच में कम है, ये डिस्कस करेंगे। And let's be practical and honest, किसी को बुरा लगने वाली बात नहीं है। और ये hype से कोई कलेक्शन का सवा मतलब ये ज़रूर होता है, लेकिन अगर आप उससे ये बोलोगे कि मैं उसका कलेक्शन ज़्यादा और इसका कम बोल रहा हूँ तो आप गलत हो। मैं टॉपिक पहले समझ लो और बाद में बात करेंगे। सबसे पहले हम सोशल मीडिया वाले hype की बात करते हैं। SINGHAM AGAIN 236.4 के book my show interest, okay, ये तो भाई मैं देख के बताऊंगा। और BHOOL BHULAIYAA 3 का एट प्रेजेंट है 234 के, देख लो कल सात आठ के बढ़ गया। क्यों? तो दो के कभी कम है अभी भी सिंघम से, पर क्यों बढ़ा? Because of the song. फर्क पड़ता है। रोहित शेट्टी जाग जाए तो अच्छी बात है, समझे? फर्क पड़ता है सॉन्ग से। कुछ भी अगर कल परसों टीजर आना, कल सॉन्ग आना और एकदम क्लोज आ जाना। BHOOL BHULAIYAA अभी स्लाइटली पीछे है बट एकदम पीछे नहीं है। मैं बुक माई शो की बात कर रहा हूँ, मैं कलेक्शन पे अभी जा ही नहीं रहा हूँ। हाँ ओके, ये टॉपिक समझ लो आप। कलेक्शन प्रेडिक्शन ये तब आता है सब कुछ जब एडवांस बुकिंग ओपन होता है, किसको कितने स्क्रीन्स मिले वो पता चलता है, जो अभी तक कोई क्लियर नहीं है स्क्रीन्स को लेके, तो अभी चिल मारो। ओके, ऑब्वियसली जिसका बजट ज़्यादा है ये मत भूलो, उसको ज़्यादा स्क्रीन्स मिलेंगे। और सुना है कि थे जो Single screen theatres are interested in SINGHAM AGAIN. देखो हम अनबायस्ड हो गए, जो सच है वो बता देते, किसी को बुरा लगे, किसी को लगे भाई एक की साइड ले रहे तो लगने दो भाई। इतना ऑनेस्ट होने के बाद भी अगर तुमको डाउट करना है तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। Let's be practical. At present most anticipated Indian movies IMDb पे BHOOL BHULAIYAA 3 है, 46.3% पे आई है, 37 थी कल, 46। क्या बोला था? सॉन्ग फ़र्क पड़ता है, कुछ तो लाओ। सिंघम वालों ने कुछ नहीं लाया। सिंघम का 47% था, वो उतर के अभी 39.2% सेकंड नंबर पे। अब भाई ये मैं 7:30 बजे की बात कर रहा हूँ सुबह, बाद में क-, रात के 10:30 बजे, 11:30 बजे या दोपहर के 12 बजे अगर आप वीडियो देख के अगर बाद में ये बोलोगे ए भाई तुम झूठ बोल रहे हो, मोस्ट एंटिसिपेटेड में तो सिंघम आ गई ऊपर, तो वो मुझे मत बोलना। एट प्रेजेंट की बात कर रहा हूँ मैं, एट प्रेजेंट, और वो चेंज होते रहता है। अगर सिंघम वाले भी कोई सॉन्ग वॉन्ग लाएंगे तो बात अलग है वो, लेकिन वो जाग तो जाए मेकर्स। ओके, तो ये हो गया थोड़ा सा सोशल मीडिया वाला एंगल। सोशल मीडिया पे पोल वगैरह भी, और मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि किसी के फैन वाइज, एक इंटरनल पोल किया गया था सर्वे वाइज पूरे भारत का, ये नहीं कि भाई किसी के बायस था, क्योंकि देखो कुछ चैनल्स होते हैं यूट्यूब के वो बायस्ड होते हैं, तो भाई उनका पोल भी बायस्ड हो जाता है, तो वो टाइप का नहीं, मेरा पोल की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, या फिर अदर यूट्यूबर्स की बात नहीं कर रहा हूँ। सोशल मीडिया पे ओके पोल हुआ था जहाँ पे 62% SINGHAM AGAIN के ये थे, आ, वोटिंग थी, और 38% BHOOL BHULAIYAA 3 की थी। और ये कब का था? कल रात के 8:30 बजे। मतलब ये ऑलमोस्ट जो है वो है एट प्रेजेंट, यही देखने को मिला है। SINGHAM AGAIN को आप अगर वो बोलोगे कि भाई इतना ज़्यादा hype कैसे है, तो भाई देखो सिंपल सी बात है, सारे एक्टर्स लिजेंडरी, और ऊपर से भाई सलमान खान का भी कैमियो बोला जा रहा है, और वो ऑलरेडी शूट हो चुका है, करेक्ट है। और बाकी अक्षय कुमार, अजय देवगन, रणवीर, अ, दीपिका, टाइगर, अर्जुन, अ, करीना, रोहित शेट्टी स्पेशली, फ़र्क पड़ता है भाई, मानो ना मानो फ़र्क तो पड़ता ही है। बट BHOOL BHULAIYAA में आप ये नहीं बोल सकते कि कम स्टार कास्ट है। कार्तिक है, विद्या है, अ, तृप्ति है, अ, राजपाल यादव है, संजय मिश्रा है, अ, माधुरी है, ऊपर से अनीस बाज़मी की film है, टी सीरीज़ का पैसा है। तो ओवरऑल भाई आप ये नहीं बोल सकते कि इसमें फुल स्टार कास्ट ही, इसमें कोई नहीं है, तो है भाई स्टार कास्ट वाइज हम बात कर सकते हैं। तो भाई देखो ये हो गया, लेकिन सोशल मीडिया, ये सब कुछ जो था अभी तक का सोशल मीडिया। अब जहाँ पे ये हुआ था, देखो मैं एक परसेंटेज वाइज बोल सकता हूँ, कमेंट्स जब पूछा गया था, 4 से 5 सिटीज़ की बात कर रहा हूँ मैं, एक संभाजी नगर में पूछा गया, एक नासिक में, पूना, मुंबई, नागपुर और I think Amravati, Akola, आठ सिटीज़ में पूछा गया था, अलग अलग जगह पे अलग अलग लोग। तो उसका अगर मैं सिर्फ महाराष्ट्र का बात कर रहा हूँ एट प्रेजेंट, बट अलग अलग महाराष्ट्र में ना भाई, पूरे नॉर्थ से हो या साउथ से हो, लोग इतना तो पता है ना मुंबई में पढ़ने आते हैं, सीखने आते हैं, यहाँ पे सब कुछ है मुंबई में। विले पार्ले, बांद्रा, गोरेगांव, अलग अलग जगह पे अलग अलग लोग रहते हैं। अंधेरी वेस्ट, ये चार जगह पे मुंबई में, और दादर पांच जगह पे पूछा गया था। और ये सर्वे जो है ना, ये आज का नहीं है, लास्ट के पूरा एक वीक लगा है। तो उसको लेके अगर मैं परसेंटेज वाइज बोलूँ तो सिक्सटी परसेंट मान के चलो, सिक्सटी से लेके sixty five percent SINGHAM AGAIN के वहाँ मैं कमेंट्स बोल सकता हूँ लोगों के, थर्टी से सॉरी फोर्टी से थर्टी फाइव से फोर्टी परसेंट BHOOL BHULAIYAA के मान सकता हूँ। मैं पब्लिक इंटरेस्ट की बात कर रहा हूँ, मैं ऐसे ही हवा में नहीं बोल रहा हूँ। तो भाई ये एट प्रेजेंट वाला हाल है। अब देखते हैं कि सॉन्ग कब आता है सिंघम का। एट प्रेजेंट जो आप लोग हाइप की बात कर रहे हो, सिक्सटी फोर्टी वाला हाइप है, सिक्सटी फाइव थर्टी फाइव वाला नहीं लगता मुझे, सिक्सटी फोर्टी वाला। सिक्सटी परसेंट सिंघम, BHOOL BHULAIYAA फोर्टी परसेंट। एक बात ज़रूर कहूँगा कि BHOOL BHULAIYAA का भी हाइप बिल्कुल कम नहीं है, आप ये मत भूलो उसका बजट खाली डेढ़ सौ करोड़ है, और उसके लिए ये सिक्सटी फोर्टी वाला जो हाइप है ना, फोर्टी परसेंट वाला हाइप, वो बहुत बड़ा है। अगर परसेंटेज वाइज जाओ जाओगे ना तो समझ आएगा, मैथमेटिकल बोल रहा हूँ। और सिंघम का बजट है साढ़े तीन सौ करोड़, इसका हाइप ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट होना चाहिए था, ये मेरा मानना है। बट ये अगर मगर की बातें हैं। और ये देखो, ये इससे कुछ नहीं होता है। ऑब्वियसली आप लोग चाहते थे ये एडवांस बुकिंग पे सब कुछ, ये मैं भी मानता हूँ भाई। ये बस मुझे लगा कि मैं आपके साथ शेयर करूँ, क्योंकि अगर एक सर्वे आया है, एक एनालिसिस हुआ है, तो मुझे लगा मैं आपके साथ शेयर करूँ। वीडियो को शेयर कर देना। एट प्रेजेंट आपको क्या लगता है film कितना कमाएगी, दोनों कमेंट्स में बताइए। और आपका सपोर्ट किसको है ज़रूर बताइए, और वीडियो शेयर करा करो भाई, उतना तो सपोर्ट किया ही करो एटलीस्ट चैनल को।